एक विक्सित भारत एक आत्म निर्भर भारत के लिए पून रूप से सुनिश्चित किया गया है प्रधान मंत्री जी की जो सोच है कि अमरित काल से शताब्दी काल का सफर भारत का निश्चित रूप से एक विक्सित भारत का रूप धारण करे वो इस बजट का मुख्य अंश है हर एक शेत्र चाहे वो क्रिशी हो ग्रामीन विकास हो अधोसन रचना हो सिचाई हो शिक्षा हो स्वास्त हो और भविश्य के भी जो रिफॉर्म हमें लाने हैं इन सभी चीजों को मद्दे नजर रखते हुए बजिट का पूर्ण रूप धारण हुआ है मैं बधाई देना चाहता हूँ वितमंत्री जी को अप्रधानमंत्री जी के नितित में भारत इस विकास के पत पेचलेगा देखिए विकास एक कंटिनियूम है अगर आप देखेंगे कि पिछले साल से आज तक बीस हजार पॉइंट्स उपर बजार चला गया है हमारी आर्थिक विकास आठ द चाहरत की विकास और प्रगती जहां एक तरफ आर्थिक विकास बढ़ रही है वहां महिंगाई पूरे विश्वस से सबसे कम है हर एक शेत्र में अधोसम रचना में बड़ोतरी हो रही है कैपिटल एकस्पेंडिचर में 9.5 लाग करोड पिछले वर्ष था 11.11 लाग करोड इस वर्ष का आकलन है हमारी एक कैपिटल एकस्पेंडिचर इन्वेस्मेंट ओरियेंटिड एकॉनमी आज बन रही है जो एक शुप संकेत है बहुत बहुत दने बाद